Hello my dear students, आज अपन एक फिर से नई वीडियो के साथ मिल रहे हैं जो कि chemicalkinetics का कंटिन्यूड वीडियो है। This is part 4 of chemicalkinetics and इसमें अपन बात करेंगे इनिशियल रेट लॉ, एक मेथड है, ठीक है, उस पे बेस्ड न्यूमेरिकल, क्योंकि ये क्लास ट्वेल्थ में uh, इस टाइप के न्यूमेरिकल बहुत आते हैं, तो ये इम्पॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। सो, इस पे एक ही न्यूमेरिकल हम देखेंगे, उस न्यूमेरिकल से आपको सब कुछ समझ आ जाएगा। Okay, so let's start with it. Yes, okay, so the question is initial rate law method पे ये बेस्ड है, ठीक है। इनिशियल रेट लॉ मेथड से अपन रेट लॉ भी डिटरमाइन कर सकते हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन भी डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन दिया है, एक ए है, टू बी रिएक्ट करके सी बना रहे हैं, इसमें आपको पूछा है order, rate law and rate constant, ये तीन चीज़ें पूछी हैं। और जो डेटा गिवन है आपको, एक एक्सपेरिमेंट हुआ जिसमें कंसंट्रेशन ए और बी का डिटरमाइन किया गया और इनिशियल रेट दिया हुआ है, ठीक है। तो एक्सपेरिमेंट चार हुए। पहले एक्सपेरिमेंट में ए की कंसंट्रेशन 0.2 थी, फिर 0.1, 0.4 एंड then 0.1। बी की कंसंट्रेशन 0.3, 0.1, 0.3, 0.4। इनिशियल रेट था 4.2 into ten to the power minus two, then था 6.0 into ten to the power minus three, then था 1.68 into ten to the power minus one and then था 2.40 into ten to the power minus two. अब आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। सॉल्व करके आपको ये तीन चीज़ें निकालनी है, order, rate law, rate constant. तो अपन सबसे पहले रेट लॉ लिखते हैं। रेट लॉ लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, ए की पावर अल्फा, बी की पावर बीटा, ये हम मान के चल रहे हैं। तो आपको पता है sum of exponent is what, order, ठीक है। तो अब आपको ऐसे कोई भी दो रेट का रेशो लेना है जिसमें कोई एक चीज कैंसिल हो रही हो, दूसरी चीज बचे। ओके, तो जैसे आपने किस किस का रेशो लिया, सेकंड और फोर्थ का रेशो लिया, रेट टू अपॉन रेट फोर का रेशो लोगे तो क्या लिखोगे, ए की पावर अल्फा, बी की पावर बीटा सेकेंड वाले के लिए, सेम चीज यहाँ पे फोर्थ वाले के लिए, ठीक है। तो अब आप रेट टू, रेट टू क्या है, 1.68 Rate 2 is 6.0, sorry 6.0 into ten to the power minus three upon rate 4 कितना है, 2.0 into ten to the power minus two. अब यहाँ से के था, है ना, के से के तो कैंसिल ही हो जाने हैं, क्या बचेगा, ए। ए रेट 2 के लिए कितना है, 0.1 की पावर अल्फा, बीटा कितना है, 0.1 सेकेंड के लिए, है ना। फिर फोर्थ, फोर्थ के लिए ए कितना है, 0.1 अल्फा, बीटा कितना है, बी मतलब 0.4 बीटा। अब देखो ये तो टर्म कैंसिल हो गई आपकी, सेम थी। अब क्या बचा, बीटा, बीटा बचा। अब इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। इस वाली टर्म को जब आप सॉल्व करोगे, 6.0 upon 2.40 into ten to the power minus three into ten to the power two. अब ये पॉइंट से पॉइंट हट जाएगा तो कितना बचेगा, वन बाय फोर की पावर बीटा, ठीक है। अब इसको सॉल्व करोगे, जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका 1 into ten to the power minus two ऊपर बचेगा, 4 into ten to the power minus two भी नीचे बचेगा। ये दोनों जब कैंसिल हो जाएँगे वन बाय फोर बीटा बचेगा। अब जब यहाँ पे भी वन बाय फोर बीटा है यहाँ पर, है ना, और यहाँ पर भी वन बाय फोर बीटा है, तो जब बेस सेम होता है तो पावर कंपेयर हो जाती है। तो देखो बीटा और यहाँ, यहाँ कुछ नहीं मतलब 1, तो बीटा इक्वल्स टू आपका 1 आ गया, ठीक है। तो आपको एक चीज तो मिल गई, है ना, एक चीज आपको क्या हुई, मिल गई। अब आप क्या करोगे, अब आप अल्फा की वैल्यू निकालोगे। अल्फा की भी कैसे निकालोगे, ऐसे ही निकालोगे। अभी हमने सेकेंड और फोर्थ वाले का रेशियो लिया था, अब आप फर्स्ट और थर्ड का रेशियो ले लो। फर्स्ट और थर्ड का जब रेशियो लोगे तो क्या कैंसिल हो जाएगा, बीटा कैंसिल हो जाएगा, बीटा कैंसिल हो जाएगा, फिर क्या बचेगा, अल्फा। तो अल्फा की वैल्यू मिल जाएगी। अल्फा की वैल्यू मिली तो आपको अल्फा बीटा की मिल गई वैल्यूज, है ना। देखो अब अपन करते हैं अल्फा के लिए, ओके। तो देखते हैं ये कितना था, 0.4। तो अब फर्स्ट और थर्ड का रेशियो लेते हैं, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड का जब रेशियो लोगे तो क्या हो जाएगा, फर्स्ट का रेट कितना दिया हुआ था, फर्स्ट का रेट दिया था 4.2, यहाँ पर क्या था, ten to the power minus three, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, अब अपन को लेना है फर्स्ट और थर्ड का रेशियो जिसमें डॉट्स बनी है, ओके। तो four point two into ten to the power minus two upon one point six eight into ten to the power minus one, ठीक है, इक्वल्स टू अल्फा कितना है ज़ीरो पॉइंट टू अल्फा, के से के तो कैंसिल हो जाता है, बीटा कितना है ज़ीरो पॉइंट थ्री बीटा, और थर्ड वाले के लिए ज़ीरो पॉइंट फोर अल्फा और ज़ीरो पॉइंट थ्री बीटा, तो ये कैंसिल हो गया, के कैंसिल हो गया। अब आपका क्या बचेगा, into ten to the power minus two into ten to the power one. अब ये पॉइंट से पॉइंट हट गया तो वन बाय टू है ना, अल्फा बचा। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा ये, ये लगभग आपका जब सॉल्व करोगे it will again comes out to be one by four, ठीक है, और यहाँ पर है वन बाय टू अल्फा, तो ये जस्ट इसका डबल है, है ना। हम इसको क्या लिख सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं ना। तो अब अपन इसको क्या करेंगे, अल्फा की वैल्यू मिल गई टू, अल्फा की वैल्यू मिल गई टू और बीटा की वैल्यू हमें मिली थी वन। तो अब रेट लॉ कैसे लिखेंगे, ए की पावर अल्फा मतलब टू, बी की पावर बीटा मतलब वन। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या हो गया, थ्री हो गया, टू प्लस वन है ना, sum of the exponent. Rate law हो गया हमारा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन हो गया। एक लास्ट टर्म क्या बची है, रेट कांस्टेंट निकालने की। तो रेट कांस्टेंट निकालने के लिए आप इन चारों में से कोई भी एक वैल्यू को उठा सकते हो और इस रेट लॉ में रख सकते हो। जैसे आपने मान लो, अ, सेकंड वाला उठाया, ठीक है, सेकंड वाला उठाया तो इसके लिए रेट कितना दिया हुआ है, रेट ऑफ रिएक्शन ये है, रेट कांस्टेंट हमें निकालना है। ए की वैल्यू दी है ज़ीरो पॉइंट वन का स्क्वायर, बीटा की वैल्यू भी, बी की वैल्यू भी ज़ीरो पॉइंट वन दी है और पावर वन है। तो ये जब सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, zero point zero one, zero point one. जब इसको पूरे को सॉल्व करोगे तो के की वैल्यू आपकी समथिंग आएगी सिक्स। सिंस ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन तो है नहीं, थर्ड ऑर्डर रिएक्शन है, है ना, ऑर्डर थर्ड आया है, तो ऑर्डर आप किस के की और, अ, जो यूनिट होती है वो क्या होती है, मोल्स लीटर पर सेकेंड। तो यहाँ पर आपका क्या होता है, एन माइनस वन, यहाँ होता है वन माइनस एन। तो इसके अकॉर्डिंग आप थर्ड ऑर्डर रिएक्शन की निकाल लो, थर्ड रख दो एन इक्वल्स टू थर्ड, तो यहाँ वन माइनस थ्री तो कितना हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा। यहाँ एल कितना हो जाएगा, थ्री माइनस वन टू, और तो सिक्स।
ठीक है, वैल्यू आएगी के की। तो आपको ये तीनों चीजें मिल गई। क्या क्या मिल गई? रेट, ऑर्डर, रेट कांस्टेंट। तो आई होप आप लोग को ये चीज़ समझ आई होगी। And this is all what about the numericals, and we will continue again in the next lecture. Okay, thank you, keep learning and subscribe to the channel.